Hello guys, welcome back to Solution Mitra. So आज का हमारा क्वेश्चन है solve for x, यानी कि हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दे रखा है। Four to the power x minus three to the power x minus one by two equal to three to the power x plus one by two minus two to the power two x minus one. तो सबसे पहले तो आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे। इसको हम सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, हमें सबसे पहले इसमें इंडिसेस लॉ लगेंगे। इंडिसेस लॉ आप जानते हो कि अगर हमारे पास ये दे रखा है a to the power m into a to the power n, इसकी वैल्यू क्या होती है, a to the power m plus n होती है। और एक दूसरा इंडिसेस लॉ आपने पढ़ा होगा, a to the power m divided by अगर a to the power n होगा तो इसकी वैल्यू क्या होती है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a to the power m minus n, यानी बेस सेम हो और घात इस प्रकार से हो तो ये हमारी घट जाती हैं जब हमारे क्या हो डिवाइड में हो और मल्टीप्लाई में हो तो क्या क्या हो जाती है, जुड़ जाती है अगर बेस क्या हो कॉमन हो। तो यहाँ पे यही प्रॉपर्टी हम अप्लाई करेंगे। यहाँ पे देखो मैं four to the power x को four to the power x ही रहने देता हूँ, माइनस यहाँ पे देखो three to the power x minus one by two है, तो ये हमारा कुछ इस प्रकार की फॉर्म है three to the power x minus one by two. तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a to the power m और ए टू the power N की फॉर्म में, यानी जो पीछे वाला है माइनस एन रहता है ये नीचे हर में चला जाता है। तो मैं यहाँ पे इसको क्या लिख सकता हूँ, three to the power x divide by क्या हो जाएगा three to the power one by two, ऐसे लिखा जा सकता है इंडिसेस लॉ से। इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो ये एडिशन में एम प्लस एन वाली फॉर्म है, एम प्लस एन वाली, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, ये ऐसे लिख सकते हैं। अगर मैं इसको अलग अलग लिखना चाहूँ थ्री टू the power क्या लिख सकता हूँ, x into three to the power क्या हो जाएगा वन बाई टू, इस वाली प्रॉपर्टी से माइनस यहाँ पे इसको भी हम क्या कर सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं two to the power two x divided by क्या हो जाएगा two to the power one. यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा। ये देखो three to the power one by two को हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री लिख सकते हैं, और यहाँ पे three to the power one by two को भी हमने क्या लिखा, रूट थ्री लिखा, और यहाँ पे two to the power one का मतलब क्या हो गया, टू हो जाएगा। और यहाँ पे देखो two to the power two x, two to the power two x है। अब यहाँ पे एक इंडिसेस लॉ और अब पढ़ा था आपने, ए टू the power M सारे की पावर एन हो, ये क्या हो जाता है a to the power m n हो जाता है। तो ये कुछ इसी, इसी प्रकार की फॉर्म है, a to the power m, m जहाँ पे दो है और एन क्या है एक्स है, तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ टू टू the power to सारे की पावर एक्स लिख सकता हूँ, और टू टू the power to कितना हो जाएगा फोर, तो ये यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, मैं इसको लिख सकता हूँ four to the power x लिख सकता हूँ। यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा। अब यहाँ पे क्या करते हैं, जो ये फोर वाली टर्म है इनको एक तरफ लिख देते हैं और जो ये थ्री वाली है इनको एक तरफ लिख देते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा four to the power x और ये इस तरफ आ गया राइट हैंड साइड में, तो ये प्लस का हो गया, ये कितना हो जाएगा four to the power x divided by two हो जाएगा, इक्वल टू इधर इधर हमने क्या किया, ये वाला को हम राइट हैंड साइड में ले गए, तो यहाँ हमारे क्या, यहाँ हमारे पास था three to the power x root three और ये माइनस का इधर आया तो ये प्लस का हो गया three to the power x over root three. यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद आप यहाँ यहाँ पे जानते हो कि four to the power x यहाँ पे क्या आ सकती है, दोनों से कॉमन आ सकती है, तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा वन, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा वन बाई टू, और इक्वल टू इधर हम क्या कर सकते हैं, इधर हम क्या ले सकते हैं, इधर हम three to the power x को कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा root three plus one by root three.
ये यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा। वैसे ये थोड़ा सा गैप रहता है, ज़्यादा ये घिच हो गया। यहाँ पे मैंने चलो इसको ऐसे रख दिया ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये देखो टू वन जाए, ये one plus one by two कितना हो गया, ये हो गया तीन बटे दो, यानी कि तीन बटे दो four into four to the power x equal to इधर क्या आ जाएगा, इधर आएगा आपका, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये हमारा आएगा कितना, ये हमारा आएगा three to the power x और ये आ जाएगा हमारा क्या, root three plus one by root three. ये root three plus one by root three हमें देगा, कितना देगा ये, ये हमें दे रहा है four by root three, four by root three दे रहा है। कैसे दे रहा है देखो, रूट थ्री मल्टीप्लाई हुआ इसके साथ root three, root three into root three कितना हो गया, थ्री बचा। आप ये जोड़ना है वैसे सिंपली आप जोड़ ही सकते हो, अगर चलो जिनको कन्फ्यूजन हो रहा है उनको लिए थोड़ा बता देता हूँ, वैसे तो आप लोगों को आता होगा पर फिर भी ऐसे ये है, अगर हमें ये भिन्न होगा जोड़ दे रखा है इसके अपॉन में कुछ नहीं, हम सीधे सीधे क्या करते हैं, जब ये ऐसा होगा तो हम क्या कर देते हैं, इसका मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं और इनको ऐड कर देते हैं ऊपर, नीचे क्या कर देते हैं जो ये है इसको रहने देते हैं। तो root three into root three हुआ, तो root three into root three की तक कितना हो गया, root nine plus one divide by कितना हो गया रूट थ्री, रूट नाइन कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस वन कितना हो गया four, four by root three, ये यहाँ से आया हमारा फोर बाई रूट थ्री। तो ये इतना प्रोसेस हमने की थी यहाँ पे इसको फोर बाई रूट थ्री लाने के लिए। अब यहाँ से देखिए एक चीज़, एक चीज़ क्या देखिए आप कि फिर से ये फोर वाली जो टर्म है इनको एक तरफ ला देता हूँ मैं, तो ये हो गया four to the power x divided by हो गया आपका फोर, और ये टू को हमने रहने यहीं रहने दिया फोर इंटू टू, इसको चलो फोर इंटू टू को भी मैं ये जो टू है इसको मैं आगे ही रहने देता हूँ, one by two equal to, और यहाँ हमारा क्या था ये, ये हमारा था three to the power x by root three into ये वाला थ्री भी इधर आया तो ये क्या हो जाएगा वन बाई थ्री। यहाँ तक आपकी समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ से देखो, अब यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ पे फिर से आप इंडिसेस लॉ लगाइए, इसकी इसकी पावर क्या है, फोर टू the power कुछ नहीं दिखा रखा तो फोर टू the power one लिख सकते हैं इसको, ऐसे यहाँ पे थ्री टू the power इसको क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। यहाँ से देखिए आप, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा वन बाई टू तो अपनी जगह रहा, और ये फोर टू the power इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर टू the power क्या लिख सकता हूँ मैं, एक्स माइनस वन लिख सकता हूँ, एक्स माइनस वन लिख सकता हूँ। इंडिसेस लॉ से अभी हमने पहले ही बताया था, a to the power m divide by a to the power n हो तो उसे हम क्या लिख सकते हैं, a to the power m minus n. यहाँ पे देखो ये three to the power x इसके यहाँ पे भी लिख सकता हूँ, ऐसे भी लिख सकता हूँ, इस इसके ऊपर मैंने वन लिखा और ये three to the power x को यहाँ लिखा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, यहाँ भी हम इसको ऐसे लिख सकते हैं वन बाई रूट थ्री और ये हम लिख सकते हैं three to the power x minus one. यहाँ तक आपकी समझ में आया होगा।
अब यहाँ से देखो, यहाँ से जो ये हमारा टू है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इस टू को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। इस टू को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे देखो टू हमें क्या मिल सकता है, रूट फोर का अगर मैं वैल्यू निकालूंगा तो वो मुझे क्या मिलेगी, टू मिलेगी। यानी कि मैं यहाँ पे जो ये रूट फोर है इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, four to the power one by two लिख सकता हूँ। Four to the power one by two, root का मतलब वही होता है। तो यहाँ पे मैं इस टू को क्या लिख सकता हूँ, four to the power one by two लिख सकता हूँ, इंटू ये हो गया हमारा four in to the power x minus one equal to. अब यहाँ पे देखो ये वन बाई रूट थ्री है तो इसको तो हम सीधे सीधे लिख ही सकते हैं। इसको हम क्या लिख सकते हैं, one by three to the power one by two into ये हो गया हमारा three to the power x minus one. यहाँ तक आप लोगों की समझ में अच्छे से आया होगा। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि यहाँ पे देखो फिर से वही अप्लाई करते हैं जो हमारी indices property a to the power m by n equal to a to the power m minus one. तो यहाँ पे ये अप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, four to the power x minus one पहले से थी और माइनस वन बाई टू ये वाली आ गई, तो ये कुल मिला के हमारा इस इतनी बची four to the power x minus one minus one by two equal to ये इधर क्या बचेगा वन वन कहाँ, ये बचेगा हमारा थ्री और ये भी वापस ये ऊपर था एक्स माइनस वन और ये वाले ऊपर गया वन बाई टू, तो ये हो गया माइनस का वन बाई टू। तो इनको आप सॉल्व कीजिए फटाफट। तो ये हमारा क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा हमारा ये फोर टू the power, ये क्या बच रहा है हमारा इस तरफ, ये देखो हमारा वैसे ये हमारे जो बेस है ये हमारे सेम आ चुके हैं, घातें देखो सेम है, ये हमारे जो है घातें क्या है सेम है। तो मैं अगर इसको इस तरफ भी लाना चाहूँ तो मैं इसको इस तरफ ला सकता हूँ, फिर से इंडिसेस लॉ लगाना पड़ेगा। मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ four to the power x minus one minus one by two, ये हो गई इसकी पावर, ये डिवाइड बाई किससे हो जाएगा, इसको इस तरफ लाया मैं तो ये हो जाएगा three to the power x minus one minus one by two. इससे हमने क्या किया, डिवाइड किया, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ से ये इधर आ गया था तो ये वहाँ वन बचेगा होगा। अब यहाँ से देखो, यहाँ से आपको एक प्रॉपर्टी और होती है कि अगर हमारे पास ये दे रखा है कि a to the power m दे रखा है और बट्टे क्या दे रखा है, b to the power m दे रखा है, यानी कि इस टाइम क्या है पावर जो है हमारी सेम है, तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं ए बाई बी की पावर एम, यानी कि हमने पावर सीधे सीधे दोनों में से क्या ले ली, कॉमन ले ली। तो यही प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ मैं। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, मैं इसे लिख सकता हूँ फोर बाई थ्री की पावर क्या लिख सकता हूँ मैं, फोर बाई थ्री की पावर क्या लिख सकता हूँ, x minus one minus one by two equal to क्या हो जाएगा ये इधर वन। अब इसको भी सॉल्व कीजिए, x minus one minus one by two, यहाँ से देखो इसको मैं सॉल्व करूँगा अगर तो minus one minus one by two, तो ये दो एकम दो हो जाएगा, मतलब इसको मैं जोड़ूंगा अगर तो ये कितना दे रहा है टू वन जा टू, टू माइनस का टू माइनस का वन, ये हो जाएगा माइनस का थ्री बाई टू। ये आप आसानी से देख सकते हो, भिन्नों का जोड़ी है x minus three by two. तो इसको मैं यहाँ पे ऐसे भी लिख सकता हूँ x minus one minus three by two को क्या लिख सकता था मैं इसको x minus three by two ऐसे लिख सकता था।
अब यहाँ पे देखिए कि हमें ये वैल्यू दे रहा है वन के बराबर। अब यहाँ पे इंडिसेस लॉ से आप एक और चीज़ जानते हो कि किसी भी बेस की वैल्यू यानी a to the power zero equal to क्या होता है, वन होता है। किसी की भी घात जीरो का मान कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ पे मुझे इसकी वैल्यू वन मिल रही है, इसका मतलब है जो ये इसकी घात होगी इसका मान क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। यहाँ से मैं ये लिख सकता हूँ कि x minus three by two बराबर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तभी हमें four by three to the power zero one मिल सकता है, यानी कि ये हमें जीरो के बराबर होना चाहिए। तो x minus three by two zero के बराबर होना चाहिए। यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये थ्री बाई टू इस तरफ चला जाएगा तो x की वैल्यू कितना हो जाएगा, x की पावर हो जाएगी प्लस का थ्री बाई टू। तो x की पावर कितनी हो गई, प्लस का थ्री बाई टू हो गया। और यही हमें क्या करना था, x की वैल्यू निकालनी थी, x की वैल्यू हमें निकालनी थी, वो हमें मिल गई थ्री बाई टू। और हमने क्या क्या प्रोसेस अप्लाई की वो आपने देखा होगा। यहाँ से हमने शुरू किया था, यहाँ से हमने इसको शुरू करना, सॉल्व शुरू करना शुरू किया था। जब हमें x की वैल्यू निकालनी थी ये हमें क्वेश्चन दिया हुआ था और हमने ये सारे के सारे स्टेप फॉलो किए और फाइनली हमें जो आंसर मिला वो हमें कुछ इस प्रकार से मिला था। X की वैल्यू कितनी आ रही थी, तो थ्री बाई टू आ रही थी। I hope आपको जो कॉन्सेप्ट था वो समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमें इसी प्रकार की वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने काम में व्यस्त रहें। धन्यवाद।